जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का News master यूट्यूब चैनल पर। आज दिन भर की तमाम बड़ी खबरें, Breaking News, हेडलाइंस News के तहत जो भी इंपॉर्टेंट News आ रहे हैं सभी लेकर मैं आपके सामने आ चुका हूं। यहां पर महाराष्ट्र के पालघर में वो दो साधु के हत्याकांड को लेकर एक बहुत बड़ा खुलासा हुआ है। साथ ही देश और दुनिया भर में कोरोना का क्या हाल है वो सभी ताज़ा अपडेट मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। यहाँ पर सरकार ने बहुत बड़े फैसले लिए हैं। यहाँ पर मध्य प्रदेश को लेकर, बिहार और उत्तर प्रदेश को लेकर भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबरें आ रही है। साथ ही यहाँ पर मौसम समाचार भी आ रहा है कि कहाँ पर बारिशें होगी, कहाँ पर ओले पड़ेंगे, ये सभी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। यहाँ पर लॉकडाउन के बीच चल रही थी सेक्स का धंधा। जी हाँ, सेक्स की दुकान चल रही थी लॉकडाउन के बीच। कहाँ पर चल रही थी ये भी मैं आपको बताऊंगा। इसका पुलिस ने पर्दाफाश किया है तो उसका उसके बारे में भी बताएंगे कि कहाँ पर ये सभी चल रहा था। तो सबसे पहले वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोग हमारे चैनल News master को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल का आइकन दिख रहा है उस पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। साथ ही वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा। आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि दुनिया में कोरोना के केसेस कितने हो चुके हैं, साथ ही भारत में इसकी क्या स्थिति है और किस देश में सबसे ज़्यादा मौतें हो चुकी है। तो यहाँ पर बात करें दुनिया की तो दुनिया में तीस लाख चौंसठ हज़ार दो सौ पच्चीस लोग इससे संक्रमित हो चुके हैं, जिसमें लगभग दो लाख ग्यारह हज़ार पाँच सौ सैंतीस लोगों की डेथ हो चुकी है। साथ ही यहाँ पर नौ लाख बाईस हज़ार लोग जो है रिकवर्ड भी हो चुके हैं। बाकी लोगों का अभी भी इलाज चल रहा है। तो यहाँ पर बात करते हैं कि हमारे देश का यानी कि भारत का क्या स्थिति है इसमें। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको मैं बता देता हूँ कि इसमें सबसे ज़्यादा जो केसेस आए हैं वो यूएसए से है, यानी कि अमेरिका में लगभग दस लाख दस हज़ार तीन सौ छप्पन केस है, इटली में लगभग दो लाख केस है, स्पेन में बहुत ज़्यादा केसेस आए हैं। यहाँ पर अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में अभी तक उनतीस हज़ार चार सौ इक्यावन केसेस सामने आ चुके हैं। जी हाँ, उन्नीस हज़ार चार सौ इक्यावन केसेस सामने आ चुके हैं, जिसमें लगभग नौ सौ उनचालीस लोगों की मौत हो चुकी है। यहाँ पर सात सौ एक सात हज़ार एक सौ सैंतीस लोग ठीक हो चुके हैं, बाकी इक्कीस हज़ार तीन सौ पचहत्तर लोगों का यहाँ पर अभी इलाज चल रहा है। अगली बड़ी खबर, महाराष्ट्र के पालघर में हुए दो संतों की पीट पीट कर हत्या के रिलेटेड आ रही है। यहाँ पर विश्व हिंदू परिषद ने साधु हत्याकांड को लेकर आज मौन रखकर विरोध जताई है। विश्व हिंदू परिषद ने एक समय का भोजन न करने और दिया जलाने की अपील की है। इससे पहले कल संत समाज ने प्रधानमंत्री Narendra Modi और गृह मंत्री अमित शाह को चिट्ठी लिखकर पालघर मामले की जांच सीबीआई से कराने की मांग की थी। चिट्ठी में नक्सलियों और मिशनरियों का संबंधों की बात लिखी गई है। तो आप क्या सोचते हैं इस घटना के बारे में, जरूर कमेंट में बताइएगा। साथ ही इन लोगों को क्या सज़ा मिलनी चाहिए ये भी चीज़ें आप जरूर कमेंट में बताइएगा। जी हाँ, अगली बड़ी खबर, इन्होंने कोरोना फाइटर्स को मारा, कोरोना ने ले ली इसकी जान। उत्तर प्रदेश में पीतल नगरी के नाम से मशहूर मुरादाबाद में कोरोना महामारी के कारण तीन लोगों की जान चली गई है। ये तीनों मौतें उसी नवाबपुरा इलाके में हुई जहां पुलिस और स्वास्थ्य कर्मियों पर हमला किया गया। मुरादाबाद के नवाबपुरा में तीन सगे भाइयों की कोरोना से मौत हो गई। इसके पीछे विशुद्ध रूप से घर वालों की लापरवाही है, क्योंकि एक सप्ताह पहले इसी घर के एक बुजुर्ग सरताज अली की मौत हो चुकी थी। वह पहले से सांस के रोगी थी, वह बीमार हुई और उनकी मृत्यु हो गई, लेकिन घर वालों के विरोध के कारण इस बुजुर्ग का कोरोना टेस्ट नहीं कराया जा सका था।
जी हाँ, अगली बड़ी खबर, मई में तेरह दिन बंद रहेंगी बैंकें, छुट्टियों की लिस्ट देखकर ही जाए बैंक। तो यहाँ पर मई में देश में तेरह दिन बैंक बंद रहेंगे। कोरोना संकट के बीच छुट्टियाँ की ये लिस्ट देखकर ही जाए बैंक। जी हाँ, कोरोना वायरस की वजह से देश भर में लॉकडाउन लागू है। हालाँकि लॉकडाउन के दौरान बैंक खुले हुए हैं और बैंकिंग से जुड़े कामकाज भी हो रहे हैं, लेकिन अगले महीने यानी मई 2020 में देश के अलग अलग हिस्सों में विभिन्न तरह के छुट्टियों के कारण बैंक कुल तेरह दिन बंद रहेंगे। इन तेरह दिनों में रविवार और दूसरे शनिवार की छुट्टी भी शामिल है। ऐसे में अगर आपको बैंक में कोई चेक जमा करना है, नया डेबिट कार्ड लेना है या बैंकिंग से जुड़ी कोई भी काम करना है तो आप बैंक की छुट्टी की लिस्ट देखकर ही बैंक जाए। जी हाँ, एक मई को मजदूर दिवस पर यहाँ पर छुट्टी रहने वाली है। साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं किन किन जगहों पर छुट्टी रहेगी। बेंगलोर, चेन्नई, गुवाहाटी, हैदराबाद यहाँ पर छुट्टी रहेगी। तीन मई रविवार को लगभग सभी जोन में छुट्टी रहेगी। सात मई बुद्ध पूर्णिमा को यहाँ पर अगरतला, एजल, बेला, बेलापुर, भोपाल, चंडीगढ़, देहरादून, जम्मू, कानपुर, कोलकाता, मुंबई, नागपुर, नई दिल्ली, इन सब जगहों पर छुट्टी रहने वाली। आठ मई को यहाँ पर कोलकाता में छुट्टी रहेगी। नौ मई दूसरा शनिवार सभी जोन में छुट्टी रहेगी। दस मई को रविवार है, वो सभी जोन में छुट्टी रहेगी। सत्रह मई को रविवार की छुट्टी रहेगी। इक्कीस मई को सबे कादर की जम्मू श्रीनगर में छुट्टी रहेगी। यहाँ पर बाईस मई को भी श्रीनगर में छुट्टी रहेगी। और यहाँ पर ये सभी लिस्ट आप देख सकते हैं। अगर ऐसे में अगर आप लिस्ट देखकर बैंक ब्रांच के लिए घर से निकलेंगे तो आपको काम की असुविधा नहीं होगी। हालाँकि लॉकडाउन की इस अवधि में अपने ग्राहकों की सुविधा को ध्यान रखते हुए बैंकों ने कई सारे पहल भी किए हैं। जी हाँ, यहाँ पर अगली बड़ी खबर आ रही है। यदि आप पब्लिक प्लेस पर थूकते हैं तो आपको होगा एक हज़ार रुपये का जुर्माना। जी हाँ, मध्य प्रदेश में सार्वजनिक स्थानों पर थूकने पर लगेगा एक हज़ार रुपये का जुर्माना। कोरोना संक्रमित मरीजों की बढ़ती संख्या को देखते हुए मध्य प्रदेश में सार्वजनिक स्थलों पर थूकने वालों पर जुर्माना लगाया जाएगा। नगरीय विकास एवं आवास विभाग ने इस संबंध में सोमवार को आदेश जारी किया। इसमें कहा गया कि सार्वजनिक स्थलों पर थूकने पर एक हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया जाएगा। साथ ही यहाँ पर एक बहुत ही अच्छी खुशखबरी आ रही है। कोरोना वायरस के मरीज तेजी से हो रहे स्वस्थ, रिकवरी रेट बाईस फीसदी। जी हाँ, स्वास्थ्य मंत्रालय के संयुक्त सचिव लव अग्रवाल ने कहा कि देश में रिकवरी रेट लगातार बढ़ा है। देश में पचासी जिलों में पिछले चौदह दिनों से कोई केस नहीं है। जी हाँ, मरीजों की कुल संख्या में तेजी से बढ़ोतरी के साथ ही देश में कोरोना के खिलाफ लड़ाई में कई बेहतर संकेत भी मिल रहे हैं। दुनिया के दूसरे देशों की तुलना में भारत के में कोरोना के मरीज बड़ी संख्या में ठीक भी हो रहे हैं और उनकी मृत्यु दर भी कम है। इसके साथ ही कोरोना की चपेट में आने के बाद उससे मुक्त होने वाले जिलों की संख्या भी बढ़ी है। बिहार का लखीसराय उन जिला में शामिल हो गया जहां पिछले अट्ठाईस दिनों में कोरोना का एक भी केस सामने नहीं आया है। साथ ही यहाँ पर स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी के एग्जाम को लेकर एक बहुत बड़ी खबर आ रही है। यूजीसी ने कहा ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही तरीकों से परीक्षा कराने के लिए विश्वविद्यालय रहेंगे स्वतंत्र। यूजीसी बोर्ड उन राज्यों और क्षेत्रों विश्वविद्यालयों को जून अंत तक या जुलाई से ही खोलने की लेकर चर्चा की है जहां कोरोना का एक भी केस नहीं है। कोरोना संकट के बीच परीक्षा कराने और नए शैक्षणिक सत्र शुरू करने जैसी चुनौती से घिरे विश्वविद्यालय को निकालने के लिए विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी फिलहाल गाइडलाइन तो जारी करेगा, लेकिन किसी पर कुछ थोपा नहीं जाएगा। सभी विश्वविद्यालयों को अपने संसाधनों और स्थानीय हालात को देखते हुए फैसला लेने के लिए स्वतंत्रता दी जाएगी। इसी दौरान जो विश्वविद्यालय ऑनलाइन परीक्षा कराने में सक्षम है उन्हें इसकी अनुमति रहेगी। यूजीसी बोर्ड उच्च स्तरीय बैठक में बनी सहमति। इसके साथ ही विश्वविद्यालय और शैक्षणिक गतिविधियाँ कब से शुरू करनी, इसका भी निर्णय वह कोरोना संक्रमण की स्थानीय स्थिति को देखते हुए ले सकेंगे। फिलहाल सभी से अपने अपने स्तर पर परीक्षा और शैक्षणिक सत्र शुरू करने का पूरा प्लान तैयार करने की भी सलाह देगी। जी हाँ, तो यहाँ पर आपकी परीक्षा ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से हो सकती है। तो आपके लिए कौन सा परीक्षा बेटर होगा, ऑनलाइन या ऑफलाइन, ये चीज़ें ज़रूर बताइएगा। जी हाँ, बात करते हैं मौसम समाचार की। जानकारी के मुताबिक 24 घंटे के दौरान जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, बिहार, झारखंड और छत्तीसगढ़, राजस्थान पश्चिमी भागों में एक दो स्थानों पर बारिश होगी। उत्तर पूर्वी भारत, केरल के कुछ हिस्सों और तटीय कर्नाटक में बारिश जारी रहेगी। पिछले दो तीन दिन काफ़ी गरज चमक के साथ हुई बारिश के बाद अब फिर मौसम बदलने की ओर रुख कर रहा है। दिल्ली एनसीआर समेत समूचे उत्तर भारत में बारिश का दौर शुरू हो रहा है। उत्तर प्रदेश के पूर्वी और मध्य भागों, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उत्तरी कर्नाटक में भी कुछ स्थानों पर हल्की और मध्यम बारिश हो सकती है। जी हाँ, यहाँ पर अगली बड़ी खबर, दिल्ली में मिले प्लम्बर और इलेक्ट्रीशियन को छूट, आज से खुलेगी स्टेशनरी की भी दुकानें। जी हाँ, दिल्ली में प्लम्बर और इलेक्ट्रीशियन को मिली छूट, आज से खुलेंगी किताब, स्टेशनरी और पंखे की भी दुकानें। जी हाँ, देश की राजधानी दिल्ली में लगातार सामने आ रहे कोरोना वायरस संक्रमण के बीच दिल्ली सरकार ने लाखों लोगों को बड़ी राहत दी है। मंगलवार से दिल्ली के लोग प्लम्बर, इलेक्ट्रीशियन और वाटर प्यूरीफायर की मरम्मत कराने वालों के घर बुला सकेंगे। इसके अलावा मार्केट में किताब, स्टेशनरी और इलेक्ट्रिक पंखे की दुकानें भी खुल सकेगी। लोगों की परेशानी के चलते लिया फैसला। जी हाँ, दिल्ली में सत्तासीन आम आदमी पार्टी सरकार ने लोगों को परेशानी को देखते हुए राहत का दायरा कुछ और बढ़ाया है। सोमवार को दिल्ली के मुख्य सचिव विजय देव ने इस संबंध में आदेश जारी किए हैं। अगली बड़ी खबर उन प्रवासी मजदूरों को लेकर है जो अपने घर से बाहर, अपने राज्य से बाहर किसी दूसरे राज्य में फंसे हुए काम करने के लिए गए थे। तो यहाँ पर कुछ राज्य सरकारों ने फैसला लिया है कि उन्हें जो है अपने स्तर से बस भेजकर उन्हें अपने घर बुलाया जाएगा और फिर उसको अपने स्कूल में, जो भी उसके नज़दीक में गाँव में स्कूल है, वहाँ पर क्वारंटाइन करके चौदह दिन रखा जाएगा और फिर उसे अपने गाँव जाने दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पर इस बात को लेकर बिहार सरकार ने साफ मना कर दिया। बिहार सरकार ने कहा कि जो मजदूर अभी जहाँ फंसे वो वहीं रहेंगे। बिहार सरकार फिलहाल उनको बुलाने का कोई भी प्रबंध नहीं कर रही है और इसके बारे में कोई भी फैसला नहीं लिया है। ये बातें कल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने प्रधानमंत्री मोदी के साथ बैठक में ये बातें कही थी। जी हाँ, जहाँ देश एक तरफ लॉकडाउन में फंसा हुआ है, लोग खाने पीने को तरस रहे हैं, लोगों को खाने की सुविधाएँ नहीं मिल रही है, लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसे लोग हैं जो अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे। दिल्ली के अमन विहार इलाके में सेक्स रैकेट चल रहा था, जिसका पुलिस ने कल पर्दाफाश किया है। ये घटना काफ़ी शर्मनाक है कि लॉकडाउन के बीच ऐसी घटनाएँ हो रही है।